तो advance weapon and equipment India limited के तरफ से कई तरह के जो हैं वो अत्याधुनिक हथियार बनाए जा रहे हैं आर्म फोर्सेस के लिए। और जैसा कि आप ये वॉल देख सकते हैं, अलग-अलग तरीके की जो स्पेसिफिकेशन वाली बंदूकें हैं वो तैयार की जा रही हैं इस बैनर के तले। और पूरे देश में न सिर्फ आर्म फोर्सेस को बल्कि आगे की तरफ भी इसे लेकर जाया जा रहा है ताकि भारतीय प्रोडक्ट का दबदबा जो है पूरी दुनिया में दिखाई पड़ सके आर्म्स एम्यूनिशन में। तो हमारे साथ पंकज जी हैं, पंकज जी से बात करेंगे। पंकज जी, आप इसकी पूरी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी और तमाम चीज़ें देखते हैं इसे लेकर। अ, मुझे बताइए कि ये किस तरीके से आप लोग काम कर रहे हैं, आपकी जो कंपनी है advance weapon and equipment India limited, अ, किस जोनर की बंदूकें बना रही हैं और इसकी पहुंच कहां तक हो रही है?
धन्यवाद। Advance weapon and equipment India limited, जैसे आपको पता है, एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा बनाई गई एक नई डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, जो पहले ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड का पार्ट हुआ करती थी। और हम लोग स्पेसिफिकली फोकस करते हैं लार्ज कैलिबर Weapons में, जैसे आपने नाम सुना होगा 155 mm 45 कैलिबर धनुष गन का, जो हमारा मेजर प्राइम वेपन है। उसी के साथ साथ हम लोग बाकी आर्टिलरी गन जैसे 105 लाइट फील्ड गन, उसके बाद upgradation of 130 mm to 155 mm calibre gun, medium calibre weapon जिसमें मोटार्स आते हैं। उसके बाद ये wide range of small arm जो हमने यहाँ शोकेस किए अपनी पुलिस फोर्सेस के लिए, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस और अदर सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए। तो इसमें भी हमारे कैलिबर्स की रेंज फ्रॉम 7.62 से लेके 5.56 and the variety is from assault rifle से लेके machine gun, sniper rifles, pistol, revolver, every variety upgrading to जो हमारे कस्टमर का requirement. We we keep on upgrading our weapons so that the customer जो हमारे हैं they are satisfied with a product and we are right now catering to the domestic market. उसके साथ साथ अब हम एक्सपोर्ट मार्केट में भी अपना कदम बढ़ा रहे हैं, जिसके लिए हमने कई पॉलिसीज़ के तहत अगर हम ग्लोबल मार्केट में अपना कंपटीशन देखते हैं, क्या हमारे वेपन कितने प्राइसेस पे सेल हो सकता है, हम उनके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन से मैच कर रहे हैं, वेदर हम टेंडर के थ्रू जाएं या हम किसी अपने चैनल पार्टनर के थ्रू जाएं, और हम एक्सपोर्ट Order ग्रैब करने की कोशिश करें।
बाहर के किस तरह के देश इंटरेस्ट दिखा रहे हैं आपके Weapons में?
स्पेसिफिकली अभी अगर मैं आपको सूचित करूं तो ए डब्ल्यू एल को लगभग 400 करोड़ के Order मिल चुके हैं, जो अब हम आने वाले वर्षों में पूरा करेंगे।
ये दूसरे देशों की बात कर रहे हैं।
ये दूसरे देशों की बात कर रहा हूँ मैं। और इसमें हमारे कस्टमर्स बिलोंग करते हैं कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ से हैं, कुछ अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं और यूनाइटेड स्टेट्स से भी हमें Order मिला हुआ है।
ओके, तो एक बड़ा नंबर है 400 करोड़ के आसपास का। मुझे आप ये बताइए कि इंडिया की अगर हम बात करें तो आर्म फोर्सेस के अलावा किन राज्यों की पुलिस इस तरह के हथियारों में दिलचस्पी रख रही है?
मैं आपको बोलना चाहूँगा कि कोई ऐसा राज्य नहीं है जिसको हम अपने Weapons सप्लाई नहीं कर रहे हैं। हमको सभी राज्यों से रिक्वायरमेंट आती है, हम अपना और हम उनको ईयरली रिक्वायरमेंट जो मिलती है हमको, उनको हम उसी साल में कंप्लीट कर देते हैं। तो हमको उत्तर प्रदेश पुलिस हो, चाहे वो मध्य प्रदेश पुलिस है, तमिलनाडु पुलिस है, सभी सिक्योरिटी फोर्सेस से हमको रिक्वायरमेंट मिलती है और हम उनको कैटर करते हैं। इसके अलावा जितने भी एम एच ए फोर्सेज हैं, सी ए पी एफ्स हैं, जो हमारे B S F, C R P F, C I S F, सारे हमारे कस्टमर्स हैं।
तो एक और सवाल की वर्ल्ड मार्केट में कम्पीट जब हम करते हैं तो प्राइसिंग एक बड़ा फैक्टर हो जाता है, तो प्राइसिंग कैसे कंट्रोल कर रहे हैं आप लोग? और साथ में ये भी देखना है कि सारी चीज़ें इंडिजिनस हो, चूँकि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के तहत ही चीज़ें बन रही होती हैं तो सारी चीज़ें ऑटोमेटिक जो है वो भारतीय मेड इन इंडिया का टैग इस पर लग रहा है, तो इसका जो प्राइसिंग कंपटीशन को कैसे आप लोग मैनेज कर रहे हैं?
देखिए, ये इसमें सबसे बड़ा जो निर्देश है हमारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का रहता है कि हमें अपने जो ग्लोबल कस्ट कंपटीटर्स हैं उनके प्राइसिंग को मैच करना है, तभी हम एक्सपोर्ट मार्केट में अपना प्रोडक्ट सेल कर पाएंगे। तो इसके लिए एक कोशिश रहती है कि हम अपना कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन अपनी फैक्ट्री में रिड्यूस करने की कोशिश करें, जिसमें हम कई बार विथ जो हमारी नई टेक्नोलॉजीज़ आती है, मशीनरी की नई टेक्नोलॉजी है, नया मटेरियल्स है, उसमें मॉडिफिकेशन का कोशिश करते हैं, नई नई मशीनें जिसमें हमारा साइकिल टाइम रिड्यूस होने हो जाता है। दूसरा, हम कुछ चीज़ें आउटसोर्स भी करते हैं क्योंकि हमारा सप्लाई चेन काफ़ी एम एस एम ईज़ और कई सारी कंपनी जो हमसे जुड़े हुए हैं, तो हमारा कोशिश रहता है कि कुछ कुछ कंपोनेंट्स हम उनको आउटसोर्स कर सकें, जिससे हम एम एस एम ईज़ और मेक इन इंडिया सोच को सपोर्ट भी करें और साथ में अपने प्राइसेस को भी रिड्यूस कर सकें, जो हमारे एक्सपोर्ट मार्केट में हमको एक कॉम्पिटिटिव एज दे सकें।
बिल्कुल, thank you so much Deepak ji हमसे बात करने के लिए। तो आपने कि जैसा सुना कि सिर्फ भारत ही नहीं, यूरोप, यूएस जैसे देश जो हैं वो इस तरह के हथियारों में अपनी दिलचस्पी दिखा रहे हैं और ग्लोबल मार्केट से 400 करोड़ रुपए का Order मिलना भारत की advance weapon and equipment India limited को अपने आप में ये एक बड़ी उपलब्धि है और ये सब कुछ जो है आत्मनिर्भर भारत की तरफ बढ़ते हुए कदम की निशानी है। हम उम्मीद करते हैं कि इसी तरीके से जो भारतीय प्रोडक्ट हैं उनकी जो धमक है, जो चमक है, वो पूरी दुनिया में फैलती रहे।